नमस्कार दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल Kalam Study में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे पटवार सीधी भर्ती परीक्षा 2019 के बारे में। हाल ही में दोस्तों इस पटवार भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हो गया है, जिसका अभ्यर्थियों को लंबे समय से इंतजार था। लगभग दो तीन साल से इसका इंतजार था पटवारी भर्ती आने का, और अभी पटवारी भर्ती की घोषणा हो गई है। तो इसका नोटिफिकेशन राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा जारी कर दिया गया है। तो ये कब जारी किया गया दोस्तों? तो ये पाँच बारह दो हज़ार उन्नीस यानी आज ही इसको जारी किया गया है। इसके बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि इसकी कितनी पोस्टों पर आई है, फॉर्म कब से कब तक भरे जाएंगे। तो वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक पूरा जरूर देखें, तो नीचे कमेंट करके बताएं कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। दोस्तों वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को आप लाइक जरूर करें, सभी दोस्तों के साथ अधिक से अधिक इसको शेयर जरूर कर दें, जिससे सभी तक इस वीडियो की जानकारी और इस पटवार भर्ती की जानकारी सब तक ही पहुंच पाए। जल्द दोस्तों जो पटवारी भर्ती का सिलेबस है उसका वीडियो बनाकर भी हम इस चैनल पर डालेंगे, तो वह भी आप देखें। इसके लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। अब देखते हैं कि पटवार जो भर्ती परीक्षा का नोटिफिकेशन जारी हुआ है, पाँच तारीख को जारी हुआ है, ये कितने पदों के लिए हुआ है। तो ये दोस्तों कुल बयालीस सौ सात पदों के लिए नोटिफिकेशन जारी हुआ है, यानी इस बार ये बयालीस सौ सात पदों के लिए पटवारी भर्ती परीक्षा होगी। इसमें से छत्तीस सौ सैंतीस यानी तीन हज़ार छः सौ सैंतीस पोस्ट हैं, ये नॉन टीएसपी एरिया के लिए होंगी और टीएसपी एरिया के लिए पाँच सौ सत्तर पोस्ट ही होंगी। दोस्तों जो आयु है वह एक एक दो हज़ार बीस को न्यूनतम अट्ठारह वर्ष से अधिकतम चालीस वर्ष इनकी आयु होगी। वह फॉर्म भरने के लिए योग्य होंगे, वह फॉर्म भर सकते हैं। था एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होगी उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। इससे पहले देख लेते हैं कि वेतनमान कितना होगा। तो वेतनमान दोस्तों जो पे मैट्रिक्स लेवल पर होगा, लेवल फाइव न्यूनतम जो वेतन रुपये होगा वह बीस हज़ार आठ सौ रुपये होगा। और जो परीक्षा शुल्क होगा इसके बारे में देखते हैं तो जनरल कैटेगरी के जो अभ्यर्थी हैं उनका साढ़े चार सौ रुपये और ओबीसी और जो अति पिछड़ा वर्ग नॉन क्रीमी में आते हैं उनका साढ़े तीन सौ रुपये होगा। और एस सी एस टी दिव्यांगजन व अन्य जितनी भी श्रेणी के बच्चे रह गए उनका जो एग्जाम शुल्क होगा वह दोस्तों दो सौ पचास रुपये यानी ढाई सौ रुपये होगा। दोस्तों इस नोटिफिकेशन की यदि आपको PDF फाइल चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारे Telegram ग्रुप का लिंक दिया गया है, वहां पर जाकर आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अब देखते हैं दोस्तों शैक्षणिक योग्यता क्या होगी। तो शैक्षणिक योग्यता में इस बार पटवारी भर्ती में चेंज किया गया है। पहले ये ट्वेल्थ पास होती थी तो इसमें प्री और मेन दो एग्जाम होते थे। अभी दोस्तों इसमें एक ही एग्जाम होगा, एक ही एग्जाम के आधार पर इसका सिलेक्शन होगा। और शैक्षणिक योग्यता में पहले बारहवीं पास होता था, अभी इसे स्नातक लेवल कर दिया गया है, यानी जो ग्रेजुएट होगा वही फॉर्म भरने के लिए योग्य होगा। तो अब देखते हैं दोस्तों इसमें क्या दिया गया है कि bachelors degree of for from a university establish by law और any other equivalent qualification recognised by government and गवर्नमेंट के द्वारा जो ऑथोराइज यूनिवर्सिटी है उससे यूजी किया हुआ होना चाहिए। उसके साल में आपके पास जो कोई कंप्यूटर का डिप्लोमा है वह भी दोस्तों आपके पास होना चाहिए, जैसे आर के सी एल हो या इसके अलावा ओ लेवल हो, कोई भी डिप्लोमा हो वह भी आपके लिए होना चाहिए। तो ये पूरा जानकारी इसमें दी गई है, तो ये आपको नीचे मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ पर जाकर आप इसे डाउनलोड कर लेना, तो वहाँ से इसको पूरा आप पढ़ सकते हैं। अब इसके बारे में जो और महत्वपूर्ण जानकारी है कि फॉर्म कब से शुरू हो रहे हैं तो वो देखते हैं दोस्तों। तो विशेष देख लेते हैं कि इसमें नोट में दिया गया है, रिक्त पदों की संख्या में कमी या वृद्धि आरक्षण संबंधित प्रावधानों के संबंध में राज्य सरकार के नवीनतम नियमों के अनुसार परिवर्तन किया जा सकता है। यानी सरकार पद बढ़ा भी सकती है और घटा भी सकती है, लेकिन जितनी मेरे को लगता है कि इस उम्मीद है कि पद दोस्तों इसमें बढ़ेंगे, क्योंकि अभी नई पंचायतें बनी हैं और चुनाव होने के बाद में अलग अलग पंचायतें होगी तो पटवारियों की और अधिक जरूरत होगी, तो इसमें और पटवारी चाहिएंगे, इसलिए पद बढ़ने की संभावना है। तो आप अभी से तैयारी में लग जाएं। तो इसका अब देखते हैं आवेदन करने की जो अवधि है वह क्या होगी। तो परीक्षा शुल्क सहित ऑनलाइन आवेदन शुरू होगा। वह दोस्तों आर एस ई बी बोर्ड जो बोर्ड है, राजस्थानी कर्मचारी चयन बोर्ड है, उसकी वेबसाइट पर 20 जनवरी 2020 से 19 फरवरी 2020 को मध्य रात्रि 12 बजे तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे, यानी ग्यारह उनसठ बजे तक फॉर्म भरे जाएंगे। आवेदकों को सलाह दी जाती है कि अंतिम दिनांक का इंतजार किए बिना निर्धारित समय के भीतर ऑनलाइन आवेदन करें, यानी डेट बढ़ने की संभावना कम है, इसलिए 20 जनवरी 2020 से लेकर 19 फरवरी तक तो आप इसका फॉर्म है वह ऑनलाइन ही भर दें। तो परीक्षा कब होगी? तो दोस्तों परीक्षा की इसमें अभी कोई जानकारी नहीं दे रखी है। ये दिया गया कि इसमें परीक्षा की तिथि है वह दोस्तों बोर्ड पर अलग से नोटिफिकेशन डाल के आपको सूचित कर दिया जाएगा, लेकिन जो परीक्षा है वह जून जुलाई में होने की संभावना है। अन्य बिंदुओं में सूचना जो दी गई है वह दोस्तों परीक्षा शुल्क, आवेदन प्रक्रिया, आरक्षण संबंधी प्रावधान, रिक्त पदों का वर्गीकरण, आयु में छूट के प्रावधान, परीक्षा की जो स्कीम है और विस्तृत पाठ्यक्रम एवं ऑनलाइन आवेदन में संशोधन इत्यादि की सूचना विस्तृत विज्ञापन में बोर्ड की वेबसाइट पर, ये जो बोर्ड की वेबसाइट दी गई है W W W dot R S M S S B dot Rajasthan G O V dot in पर अलग से जारी कर दी जाएगी। इसके अलावा भी दोस्तों आपको यदि कोई जानकारी लेनी है तो यहाँ पर बोर्ड का कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है, यहाँ पर यहाँ पर कॉल करके आप जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों हमारा वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके बताएं। तो वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और अधिक से अधिक शेयर जरूर कर दें। अगला जो हमारा वीडियो आएगा वह पटवार भर्ती का जो कंप्लीट जो नया सिलेबस है उस पर आधारित होगा। तो उसके लिए आप हमारे नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे सिलेबस जारी होते ही आपको इसकी सूचना मिल सके। धन्यवाद दोस्तों।